हाय कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं आचार्य पूजा आपको बताने वाली हूँ कि दैनिक राशिफल आदेश में आज का दिन आपके लिए कैसे जाने वाला है। दर्शकों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज के पंचांग की। तो आज है 3 March 2023, दिन है शुक्रवार, तिथि एकादशी जो कि नौ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगी, उसके बाद द्वादशी तिथि लग जाएगी। नक्षत्र रहेंगे पुनर्वसु और पुष्य नक्षत्र। पुनर्वसु के स्वामी बृहस्पति है और पुष्य के शनि है। अब दर्शकों समझ लेते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसे जाने वाला है। शुरुआत करेंगे मेष राशि से। तो मेष राशि की बात करें तो कुछ शंकित थे अब तक, आज के दिन आपकी सारी शंका दूर हो जाएगी। परिवार के प्रति कुछ आपकी जो मिसअंडरस्टैंडिंग है, कुछ गलतफहमी है, विवाद है, उसमें काफ़ी कमी आपको देखने को मिलेगी। लेकिन फिर भी आपके मन में एक शंका, भ्रमित जो है भ्रम बना रहेगा, क्योंकि राहु आपके लगन पे गोचर कर रहे हैं। विशेष ध्यान रखें, इस खासकर ग्राउंड रियलिटी या प्रैक्टिकल होकर सोचें। ग्राउंड रियलिटी को यानी आप अपनी वास्तविक स्थिति को समझें क्या है। इसके अलावा आपके कार्य क्षेत्र में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन आपको देखने को मिल सकता है, उसमें लाभ की स्थिति बनी हुई है। कुछ आपके क्रिएटिविटी वर्क को भी अच्छा खासा प्रशंसा सुनने को मिल सकती है, लेकिन आपको अपने अधिकारी से बना के रखना होगा। अगर आप पर्सनल रिलेशनशिप के में हैं, पहले से हैं, प्रेम संबंध में हैं, तो उसमें थोड़ी सी आपको खिंचाव महसूस होगा, लेकिन फिर भी आपकी मैच्योरिटी, परिपक्वता बनी रहेगी, जिसके कारण आपका रिश्ता जो है काफ़ी आगे तक चलेगा। आपकी अगर हम बात करें तो आप कुछ खर्चे या अप्रत्याशित खर्चा आपको देखने को मिल सकता है, खासकर अपने जीवन साथी के साथ कुछ ऐसा नुकसान आपको देखने को मिल सकता है जो थोड़ा आपको निराशा कर सकती है, या आप हो सकता है कुछ ऐसा खर्चा आप उन पे कर दें, लेकिन फिर भी आपके जीवन में आपके जीवन साथी की जो स्थिति है थोड़ी सी तनावपूर्ण बनी हुई है, क्योंकि केतु आपके सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं। लेकिन फिर भी अगर आप उनके साथ अपना सहयोग बना के चलेंगे तो अपने रिश्तों को ज़रूर बचा पाएंगे। अगर आपके भाग्य सपोर्ट की बात करें तो 70% है और भाग्य अंक आपका 9 है। हमारी दूसरी राशि वृषभ राशि के बारे में जान लेते हैं। तो वृषभ राशि की बात करेंगे तो आज आप कुछ आसपास की यात्रा पे जाएंगे, जिसमें आपको अपने परिवार के साथ आपको कुछ मतभेद या कुछ उलझन आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा कार्य क्षेत्र में आपका जो काफ़ी काम का बोझ आपके ऊपर पड़ने वाला है, कुछ ज़रूरत से ज़्यादा जिम्मेदारियाँ आपको मिलेंगी जो आपके लिए काफ़ी थकाऊ साबित हो सकती है। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि लाभ की स्थिति काफ़ी अच्छी बनी हुई है आपके, खासकर आप व्यवसाय में हैं, अगर आप पारिवारिक व्यवसाय में हैं तो उसमें भी आपको अच्छा खासा लाभ देखने को मिलेगा। अगर आप पहले से प्रयत्न कर रहे हैं तो कुछ ऐसी समस्याएं जो पहले से चली आ रही है उसमें काफ़ी कमी आपको देखने को मिलेगी। प्रेम संबंध आपका मजबूत बनेगा, विद्यार्थियों का प्रदर्शन काफ़ी बेहतर रहेगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे 80% है, भाग्य अंक आपका 1 है। हमारी तीसरी राशि मिथुन राशि के बारे में जान लेते हैं। तो मिथुन राशि की हम बात करेंगे तो आज शुरुआत में ही काफ़ी अच्छी आप रहने वाली, काफ़ी अच्छे मूड में रहने वाले हैं। साथ ही कुछ अच्छा अपने परिवार के बारे में सोचेंगे या परिवार का सपोर्ट आपके साथ है तो ये बात आपके लिए बहुत ही आनंद देने वाली हो सकती है। इसके अलावा कुछ आपको चोट इत्यादि का भय बना हुआ है तो वाहन इत्यादि आप बहुत सावधानी पूर्वक चलाएं। इसके अलावा कार्यक्षेत्र में भी आपको बहुत अच्छा प्रदर्शन देखने को मिलेगा। अगर आप नई जॉब में हैं तो आपने आपको आसानी से डाल पाएंगे उसमें।
उसके वातावरण में खुद को सहज महसूस करेंगे। साथ ही आपके सहयोगियों का सहयोग प्राप्त होगा। कार्यक्षेत्र में आपके कुछ संबंध बनने की भी संभावना दिख रही है, हालांकि इसमें थोड़ी स्थायित्व की कमी जरूर आएगी। इसके अलावा जो विद्यार्थी है अपने पढ़ाई के प्रति थोड़ा निरा थोड़ा लापरवाह हो सकते हैं, उनको अपनी कंसंट्रेशन और फोकस बना के रखना होगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पचपन प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका पाँच है। दर्शकों, हमारी चौथी राशि कर्क राशि की बात करें तो माता से सम, के साथ सेहत संबंधी कुछ समस्या हो सकती है या उनसे उनकी सेहत के कारण कुछ खर्चा आपको देखने को मिल सकता है। कुछ धार्मिक आयोजन में भी आप खर्चा करना चाहेंगे, कुछ दान ऐसा करना चाहेंगे जिसमें आपको काफ़ी शांति मिलेगी, सुखद एहसास होगा। कार्यक्षेत्र में आपका जो भी एक्सपेक्टेशन है उससे ज़रूरत से ज़्यादा आप काम करेंगे, लेकिन फिर भी आपको ऐसा लगेगा कि बिल्कुल भी नोटिस नहीं किया गया है। आपके अधिकारी के साथ कुछ संबंध खराब भी हो सकते हैं, तो काफ़ी आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। इसके अलावा कुछ वाद विवाद भी आपको देखने को मिल सकता है, खासकर अपने सहयोगी के साथ, यानी ऐसा कुछ षड्यंत्र आपको देखने को मिल सकता है जो आपके खिलाफ जा सकता है। तो हो सके तो अपने कार्य के प्रति समर्पित रहें, इधर उधर की बातों पे अपना ध्यान और अपनी ऊर्जा बर्बाद ना करें। इसके अलावा विद्यार्थियों का प्रदर्शन बहुत ही बढ़िया रहेगा। आपके पंचमेश मंगल आपके पंचम भाव में दृष्टि डाल रहे हैं तो लाभ भी आपको निश्चय प्राप्त होगा। साथ ही आप नई जॉब के लिए प्रयासरत है, उसमें भी कुछ अच्छी खबर सुनने को आपको मिल सकती है। आपके भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पैंसठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका दो है। हमारी पांचवी राशि सिंह राशि के बारे में जान लेते हैं। तो सिंह राशि की बात करें तो कुछ ऐसे आपके सामने खर्चे अचानक उभर के आ सकते हैं जो आप प्रत्याशित है, जो आपने उम्मीद नहीं की थी। इसके अलावा आपकी सेविंग्स में भी थोड़ी कमी आपको देखने को मिल सकती है। जीवन साथी के साथ थोड़ा सा तनाव या विवाद आपको देखने को मिलेगा, लेकिन दिन के अंत तक आप काफ़ी काफ़ी अच्छी सकारात्मक स्थिति में रहेंगे। लेकिन आज आपकी समझदारी बहुत बड़ी जिम्मेदारी को भी उठाने में सक्षम रहेंगी। साथ में कार्यक्षेत्र का में आपका जो ऊर्जा देखने लायक रहेगी, जो जिसका असर आपके प्रदर्शन पे भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा पिता का सहयोग आपको मिलेगा। परिवार में सुख शांति की आप देखेंगे बनी हुई है। इसके अलावा आगे भाग्य सपोर्ट की बात करें पैंसठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका पाँच है। हमारी छठी राशि कन्या राशि के बारे में जान लेते हैं। तो कन्या राशि की बात करें तो कुछ जॉब के ऑफर अगर आपको मिले हैं तो आपके जो स्थान है उससे दूर आपको मिले हैं। साथ ही जो भी पैकेज आपको ऑफर किया गया है उसमें आपका थोड़ी शंका बनी हुई है। हो सके तो सोच समझ कर इसको अपनाएं। पहले से जॉब में है तो कुछ आप स्थान परिवर्तन या कुछ जॉब में आप कुछ परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा आज। इसके अलावा इससे संबंधित कोई यात्रा पर भी आप जा सकते हैं। जीवन साथी के साथ आपके रिश्ते काफ़ी मधुर बने रहेंगे। इसके अलावा आपके जो है स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं हो सकती है, खासकर पैरों या जोड़ों से संबंधित समस्या हो सकती है, उसका विशेष ध्यान रखें। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो छप्पन प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका पाँच है। दर्शकों बात कर लेते हैं तुला राशि की। तुला राशि की बात करें तो आपको अपनी जो कार्य क्षेत्र में कुछ परिवर्तन तो देखने को मिलेगा, लेकिन लाभ की स्थिति बनी हुई है। साथ ही अगर नई जॉब के लिए प्रयासरत करें तो उसमें आज आपको उसमें कुछ उसके संबंधित कुछ अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है।
इसके अलावा जो विद्यार्थी है शाम तक अपनी पढ़ाई के प्रति काफ़ी गंभीर नजर आएंगे, लेकिन फिर भी उनको अपनी पढ़ाई पे फोकस बना के चलना होगा। पहले से ही प्रेम संबंध में है तो उसमें आप थोड़ी मैच्योरिटी देखेंगे, साथ में आपको उसमें मधुरता और स्थायित्व भी आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध में ईमानदारी नहीं है तो आप समझ सकते हैं कि ये ज़्यादा दिन तक नहीं टिकने वाला है। इसके अलावा आपके जो दिमाग में एक भ्रम की स्थिति बनी रहेगी अपने कार्य को लेके। व्यवसाय में है तो व्यवसाय में कुछ बहुत सोच समझ के आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा, क्योंकि अभी स्थिति आपके लिए बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि सप्तमेश मंगल अष्टम भाव में गोचर करें, कुछ अचानक नुकसान भी आपको देखने को मिल सकता है, तो काफ़ी सावधान रहने की आपको आवश्यकता है। जीवन साथी पर कुछ अच्छा खासा खर्च कर सकते हैं या अपने प्रेमी पर भी कुछ अच्छा खासा आप खर्च कर सकते हैं। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो अड़सठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका छः है। हमारी आठवीं राशि वृश्चिक राशि के बारे में जान लेते हैं। तो वृश्चिक राशि की बात करें तो जैसे कि सप्तम भाव में मंगल अग्नेश आपके जो है गोचर करें तो थोड़ा तनाव आपको देखने को मिल सकता है अपने जीवन साथी के साथ। साथ ही आपके साझेदार या पार्टनर है बिजनेस में, उनके साथ आपको थोड़ा सा आपको कॉन्फ्लिक्ट या थोड़ा झगड़ा या कुछ वाद विवाद आपको देखने को मिल सकता है, तो हो सके तो समझदारी से काम लें। इसके अलावा माता की सेहत में काफ़ी सुधार आपको देखने को मिलेगा खास तक शाम तक, और माता का सपोर्ट आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। इसके अलावा उच्च शिक्षा के लिए आपका मन ज़रूर बनेगा और आप अपनी मनपसंद जो फील्ड में जिसमें आप प्राप्त करना चाहते हैं उच्च शिक्षा, उसमें भी आपके जो है मार्ग ज़रूर खुलेंगे। विद्यार्थियों का प्रदर्शन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। अगर आपके जो प्रेम संबंध है उसके लिए भी काफ़ी दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। अगर आपके भाग्य सपोर्ट की बात करें पचहत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका पाँच है। हमारी नौवीं राशि धनु राशि के बारे में बात करें तो धनु राशि की बात करें तो आज आपके जीवन साथी को कुछ सेहत संबंधी समस्याएं हो सकती है, शाम तक कुछ तकलीफ हो सकती है, उनका विशेष ध्यान रखें। साथ ही व्यवसाय में कुछ अप्रत्याशित खर्चा आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन अगर लाभ की सोच रहे हैं तो उसमें आपको काफ़ी इंतज़ार करना पड़ सकता है, क्योंकि जो भी आपकी उम्मीद है उससे आपको थोड़ी निराशा हो सकती है। इसके अलावा विद्यार्थियों को थोड़ा भटकाव की स्थिति में रहेंगे तो उनको अपनी वास्तविक स्थिति को पहचानना है, अति आत्मविश्वासी होना भी उनके लिए अच्छा नहीं है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अट्ठावन प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका ग्यारह है। दर्शकों बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि की बात करें तो कुछ लीगल इशू आपको जो परेशान करें आज के दिन काफ़ी राहत आपको देखने को मिल सकती है, कुछ आपका पक्ष मजबूत होगा। साथ ही जीवन साथी की सेहत में काफ़ी सुधार आपको देखने को मिलेगा। शाम तक हो सके तो उनका विशेष ध्यान रखें। इसके अलावा घर परिवार में थोड़ी सी आपको चिंता हो सकती है, खासकर जो पैतृक संपत्ति से लेके कुछ ऐसे षड्यंत्र या वाद विवाद आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन फिर भी आज आपका मन प्रफुल्लित रहेगा, पसंद रहेगा। हो सके तो आप अध्यात्म की तरफ जाना चाहें या धार्मिक माहौल में रहना पसंद करेंगे। इसके अलावा विद्यार्थियों का में जो प्रदर्शन है बहुत बढ़िया रहेगा, उनके में ऊर्जा बनी रहेगी। आपके अपने पर्सनल रिलेशनशिप के लिए भी आज का दिन काफ़ी बेहतर रहने वाला है। कुल मिला के बात करें तो ये दिन आज आपका जो आज का दिन है पहले से काफ़ी बेहतर रहने वाला है, तो आपका काफ़ी अच्छा मूड रहने वाला है। आपके भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे सत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका दो है। हमारी ग्यारहवीं राशि कुंभ राशि के बारे में जान लेते हैं। तो कुंभ राशि की बात करें तो आपके विद्यार्थी है जो अपनी पढ़ाई के लिए थोड़ा गंभीर उनको रहना चाहिए, लेकिन वो थोड़ा लापरवाह भी हो सकते हैं शाम तक। हालांकि उनको देखने में आएगा कि काफ़ी अपने पढ़ाई के प्रति गंभीर है, लेकिन फिर भी उनको फोकस बना के चलना होगा। कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो कुछ आपको निराशा हो सकती है। इसके अलावा नई जॉब के लिए आप अगर प्रयासरत हैं तो उसमें थोड़ा आपको इंतज़ार करना पड़ सकता है। इसके संदर्भ में आपको कुछ दिन में आपको कुछ अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। फिलहाल अभी आपको धैर्य बना के रखना होगा। इसके अलावा आपको अपने कार्य से संबंधित कहीं आसपास की यात्रा पर भी जा सकते हैं। भाग्य की थोड़ी सी कमी आज आपको देखने को मिल सकती है। साथ ही आपको पिता से थोड़ा अनबन या उनका जो सपोर्ट में आपको कमी आपको देखने को मिलेगी। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पचपन प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका सात है। हमारी बारहवीं राशि मीन राशि के बारे में जान लेते हैं। तो मीन राशि की बात करें तो घर परिवार का माहौल आज आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहने वाला है, बेहतर रहने वाला है। इसके अलावा अगर आप प्रेम विवाह के लिए अपने अपने परिवार से अगर आप उनकी बातचीत आगे बढ़ाना चाहते हैं तो उसमें आपको सकारात्मक रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपकी जो भी आपकी जो भी इच्छाएं हैं आपके विवाह के प्रति, तो वो भी आज आप देखेंगे कि काफ़ी हद तक वो पूरी हो गई हैं। यानी आपके जो भी प्रयास है आपके विवाह के लिए उसमें आपको अच्छी खासी सफलता देखने को ज़रूर मिलेगी। लेकिन जीवन साथी के साथ, यानी आप पहले से विवाहित है तो उनके साथ थोड़ा सा आपको तनाव देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि कुछ अचानक नुकसान या कुछ ऐसे अचानक खर्चे आपको देखने को मिले। जीवन साथी का विदेश यात्रा योग का भी संकेत मिल रहे हैं, तो इसमें भी आप देखेंगे जो भी मार्ग अवरोध है उसमें भी मार्ग खुलेंगे, लेकिन बहुत सोच समझ के आपको निर्णय लेना होगा। इसके अलावा अपने अधिकारी से बना के रखे, हो सके तो उनसे वाद विवाद से दूर रहें क्योंकि ये आपके करियर के खिलाफ जा सकती है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अड़सठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका दस है। दर्शकों, आपके जो भी सजेशन, प्रश्न या क्वेरीज है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। इसके अलावा हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। हरे कृष्णा।